हाई फ्रेंट्स मैं आपका अपना दोस्त अशुक जांगे लेकर आए हूँ आप लोगों के लिए फिर से एक न्यूँ वीडियो और फ्रेंट्स आज की वीडियो में आप जान पाऊगे कि किस तरीके से इम डिविएनन एप्लिकेशन को यूज करें डिविएनन वैसे तो एक डाउन्लोड कर सकते हूँ एदि आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें साथी साथ आप चैनल भी सब्सक्राइब करने तो फ्रेंट्स अब हम क्लिक करते हैं डिविएनन एप्लिकेशन पर और जैसे आप क्लिक करते हैं आपसे क इसके बाद में एक और पर्मिशन के लिए हमें एक आ जाता है इसे भी हमें अलाउ करना है फिर हमसे एक और पर्मिशन मांगी जाती है हमें इस पर्मिशन को अलाउ नहीं करना है क्योंकि इस एप्लिकेशन का कोई ऐसा काम नहीं है जिससे हमारे फोन को मेनेज किया जाए त एक और पर्मिशन मांगी जाती है क्योंकि कभी ऐसा हो सकता है कि आप से verification के लिए कहा जाए और आपको message send किया जाए verification के लिए तो हमें इस permission को allow कर देना है message ताकि हमको application send कर पाए चलिए allow कर देते हैं इसके बाद में आपका application open हो जाता है और आपको top right corner पर यह option मिल जाता है language select करने के लिए select language drop down list तो जिस language में आप text read करना चाहें उस language को आप select कर सकते हो तो फिलाल के लिए मैं यहाँ पर Hindi language select कर लेता हूँ तो यहाँ पर Hindi language select हो गई है इसके बाद में आपको bottom में आ जाना है जहाँ पर आपको कई सारे options मिल जाएंगे चलिए हम देख लेते हैं selected camera selected camera camera और gallery यह options आपको कई सारे application में मिल जाएंगे जिससे आप camera से photo click करके और photo read कर सकते हैं gallery से photo ले करके और read कर सकते हैं तो same इस application में भी है इसलिए हम ज्यादा इन options पर ध्यान नहीं देंगे इनसे अगले options में हम चलेंगे gallery PDF PDF option हमको बहुत कम मिलता है तो हम PDF option को यहाँ पर चेक कर लेते हैं PDF और जैसे यह PDF पर क्लिक करते हो आपको आपके पास जितनी भी PDF होती है वो यहाँ पर सारी शो कर देता है लेकिन आपको मैं एक चीश बता दूँ यहाँ पर आपको वो ही PDF शो करेगा जो की आपके WhatsApp मीडिया में और WhatsApp डोक्यूमेंट में है और आपको PDF शो नहीं करेगा इसलिए जितनी भी आपके पास PDF हो वो सारी WhatsApp में जाएए WhatsApp मीडिया में जाएए और फिर WhatsApp डोक्यूमेंट में पेस्ट कर दीजिए फिर आपको यहापर सारी PDF शो कर देगा तो चलिए अब हम कुछ PDF को देख लेते हैं तो यह हिस्टरी का PDF है और मैं इसे सेलेक्ट करके आपको रीट करके दिखाने वाला हूँ तो उसलिए क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर PDF हमारी सेलेक्ट हो गई है इसके बाद में आपको क्या करना है आपको स्वाइप करना है एक बार लेट से राइट की और क्योंकि हम इस फाइल को क्नवर्ट करना पड़ेगा टेक्स्ट में तभी यह रीड कर पाएगा और इसके बाद में एक बार और स्वाइप करेंगे प्ले बटन इस प्ले बटन भी आपका तब काम करेगा तभी यह कनवर्ट हो जाएगी फाइल और आपको मैं एक चीज बता दू आप डाइरेक्ट ही टच करके रीड कर सकते हो क्योंकि प्ले बटन पर आप क्लिक करोगे तो आपको भूछ जदा वेट कराएगा यह रीड करने के लिए तो आप डाइरेक्ट ही टच करके रीड कर सकते हो तो चलिए अब हम टच करके इसे रीड कर लेते हैं सो फ्रेंज जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि PDF के सभी फॉंट को रीड करता है आप भी जरूर ट्राइ करके देखिए कि कौन कौन से PDF को या कौन से PDF फॉंट को ये रीड करता है बहुत बड़ी एक समश्या थी कि हमको सिर्फ मंगल फॉंट के PDF को ही पढ़ सकते थे लेकिन पूरी पूरी कोशिश इस एप्लिकेशन में ये की गई है कि आपको सभी फॉंट को रीड करके बता दिया जाए आपको जो भी PDF फॉंट रीड नहीं उपा रहा है उस PDF फॉंट के लिए आप जरूर बताईए डवलपर को और जरूर से इस एप्लिकेशन को रीड कीजिए और फ्रेंस मुझे भी जरूर कमेंट करके नीचे बताईए कि आपको एप्लिकेशन कैसा लगा और आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है और यदि वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजे शेर कर दीजे और चैनल सब्सक्राइब करना